बिस्मिल्ला रह्मानु रहीम ख़ती नौजरात असलाम अलेकूम इससे पहले वाली वीडियो में हमने OCD Obsessive Compulsive Disorder का एक जो मेन थीम था जो इंट्रोड़क्शन था कि बेसिकली Obsessive Compulsive Disorder होता क्या है उसकी Prevalence क्या है उसकी Causes क्या है उसका Treatment कैसे होगा तो अभी इस वीडियो में हम DSM-5 Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder 5 में जो Criteria दिया गया है Diagnostic Criteria हम उसको Discuss कर लेते हैं सबसे पहले हमारे पास जो Criteria है मैं इसको Word पढ़ूँगा ता और बाद हम उसको Discuss भी करते जाएंगे Criteria A Presence of Obsessions Compulsions Are Both यानि वो यह कह रहे है जनाब कि जो Criteria A है इसका उसमें से या तो Obsessions होने चाहिए या Compulsions होने चाहिए या दोनों होने चाहिए अब क्या है Criteria A का जो First Point है वो हम Discuss करते है Recurrent or Persistent Thoughts, Urges or Impulsives that are experienced at some time during the disturbance as intrusive and unwanted and that is most individuals cause marked anxiety or distress वो किते हैं Recurrent or Persistent Thoughts, Urges and Images यानि के बाहर बाहर आने वाले जो thoughts हैं जो बाहर बाहर आपके छेरे के सामने जो images आती है कि मुझसे कोई ऐसा काम नहोजे जो मैं नहीं करना चाहरा मुझसे कोई किसी को मैं गोली ना मार दूओ, छुरी ना मार दूओ कोई ऐसी चीज्स की का नुकसान न कर दंओ या या एक अर्श जो है, वो इन्सानकं अंतर चूट रही है थाइए थार्स हैं वो जब आ रहे हों और उसके लावा डिस्टरबंस क्रियेट कर रहे हों मतलब आपकी जो एक रूटीन लाइव एज इंट्रूसिव इंट्रूसिव का मतलब होता है मदाखलत करना आपकी किसी भी स्टेट अफ माइंड में मतलब आप स्कून लेकिन यह ना चाहते हुए भी आपके दमाग में आ रहे हैं और आपके स्कून में खलल डाल रहे हैं इंट्रूसिव दाखलत कर रहे हैं और जिन लोगों के साथ ऐसा हो रहा है उन में से बहुत ज्यादा लोगों को के अंदर वो इंजाइटी और डिस्ट्रेस क्रियेट कर रहे हैं यानि क्राइटेरिया जो ए है इसका जो पहला पॉइंट है वो क्या है के रिकरेंट परसिस्टेंट थौर्ट्स अर्जिज और इमिजिज दाट आर एक्सपिरियंस इंट्रूसिव एंड अनवांटिड एंड एट इन मोस्ट इंडिविजुल्स कॉस मार्ग इंजाइटी और डिस्ट्रेस यानि बार बार ऐसे थौर्ट्स आ रहे हैं ऐसे इमिजिज आ रहे हैं जो के अंकंट्रोल हैं और आपकी जो मैंटल हैल्थ एक स्कून वाली जो जिन इनी सहत है उसमें मदाखलत कर रहे हैं और उसकी वज़ा से बहुत सारे लोग इंजाइटी या डिस्ट्रेस का शिकार हो रहे हैं अच्छा जी क्राइटेरिया एप्वाइंट टू है इंडिविजुल अटेंप्स तो इग्नोर और सप्रस सच थौर्ट्स अर्जिज और इम इस और इमिज़ आटो निट्रलाइज देम या उनको चैनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं कुछ और थार्ट्स अर्ट्स के साथ सम अधर विज़ सम अधर थार्ट्स एड एक्शन या एक जो थार्ट एप उसको दमाग में खत्म करने के लिए कुछ और सोचना शुरू कर हम सुमा गया खाया पिया और इंज्वाय किया तो इस तरह के वो एक एक जो और तरह का जो थार्ट है वो अपने दमाग में लेके आता है उसको सूचना शुरू कर देता है या फिर कोई एक्शन करता है जो मैं आपको पहली वीडियो में बता चलो कौन सा एक्शन मतलब सम अधर थार्डर एक्शन यानि परफॉर्मिंगा कंपंशन यानि उठेगा परफॉर्मिंस आगी नहीं या अब आपका प्रेक्टिकल आगए पहले आपके जहन में एक बात आई आप ने उसको अमली जामा पहनाना है मतलब आपके जहन में आया कि यार द्रोजा पतनी आप अपना एक्ट शो करेंगे अब वो जो एक थोट के नतीजे में एक ऐसा काम करना जिससे थोट को नुट्रलाइज हो जाई या खत्म हो जाए that is called compulsion आ जाते हैं जनाब आगे compulsion की जानब compulsion क्या है अब हम बात करने लगे compulsions की पहले हमने बात की यहाँ पर obsessions की अब बात करने लगे एक थोट आ रहा था obsession के मेरे हाथ गंदे हैं अब उसका compulsion क्या होगा hand washing एक ordering कोई चीज ऐसी कि जो order में नहीं है अब उसको आप क्या बार बार आ रहा है यार यह क्या मैस क्रियेट कुआ हुआ हुआ है क्या यह मतरब में मुझे आ रही कमरे में यह क्या है अब उसको order करके आप रखेंगे उठेंगे वह आपके अंदर anxiety create कर रहे हैं आप उठेंगे हमको और बहुत सरे mental act जो आप बैठें बैठें भी कर सकते हैं मतलब दौा कर रहे हैं आप चीजों को दमागी दमाग में काउंट कर रहे हैं कि जो मतलब ऐसी कोई भी काम जो counting से related हो और आपके माइंड में एक anxiety create कर रहे हैं तो आप उसको silently दमागी दमाग में उसको count करते हैं that the individual feels driven to perform in response to an obsession यानि अब यह जो मैंने आपको behavior बताए हैं यह क्या है response to an obsession जो thoughts उट रहते हैं आपके माइंड में आपने उनको खितम करने के लिए उनको control करने के लिए यह behavior अपनाए हैं जैसे कौनसे behavior repetitive behavior like hand washing, ordering, checking, praying, counting, repeating words silently तो यह जो है that's compulsion आगे चलते हैं अच्छे जी उसके बाद behavior or mental acts are aimed अच्छे अब यह compulsion कहाब इसी करी यह compulsion का पहला point था अब compulsion का दूसरा point काँ सा है the behaviors or mental acts are aimed at preventing or reducing anxiety or distress or preventing some dead event or situation however these behaviors or mental acts are not connected in a realistic way with what they are designed to neutralize or prevent all the clear the excessive यानि के वो कहते हैं जनाब यह जो behavior or mental act अपर यह जो आप कर रहे हैं या काम उट रहे हैं like hand washing और्डरिंग यह checking यह counting the words in your mind तो यह तमाम के तमाम जो हैं यह इसका मकसद सिर्फ इतना है कि यह आप अपनी anxiety को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं इसका और कोई मकसद नहीं है इसका कोई मकसद नहीं है ठीक है इसका सिर्फ इतना मकसद है कि आप अपनी anxiety को दूर करना चाहरे हैं आपके अंदर जो stress की feelings है जो distress है जो irritation हो रही है आपके अंदर anxiety feel कर रहे हैं आप उसकी feelings को control करने की उसको खत्म करने के लिए आप जो है वो compulsions कर रहे हैं यह behaviors या mental acts कर र अब यह जो बच्चे होते नो छोटे इनमें भी OCD होता है मैंने आपको बताया कि 14 years में 25% जो cases होते हैं वो 14 years में बच्चों में भी हो जाता है अब बच्चों में जब होता है तो वो articulate नहीं कर पाते वो असल में बता नहीं पाते कि यह काम कर रहे हैं किस वज़ा से कर रहे मतलब यह जो बार बार दर्वादा चेक कर रहे हैं यह किस वज़ा से कर रहे हैं यह जो हाथ दो रहें बार बार ही किस वज़ा से दो रहें वो basically उसका जो एक मकसद है वो articulate नहीं कर पाते बता नहीं पाते है आगे आ जाता है जनाब Criteria B यह पहने जो हमने Criteria A देखा था ठीक है जी यह उसके दो पॉइंट थे obsessions था Compulsion था अब Criteria B पे आ जाता है Criteria B क्या था Obsessions and Compulsions are time consuming for example take more than one hour per day or cause clinically significant distress or impairment in social occupational और other important areas of functioning यानि के आप Criteria B क्या है कि Obsession or Compulsions जो हो रहें न वो time consuming होने चाहिए यानि वो कमस कम आपका एक घंटा या इससे ज्यादा अगर दिन में आप Obsessive or Compulsive activities में गुजार रहे हैं और या यह जो obsessions or compulsions है यह clinically significant distress या impairment create कर रहे हैं आपकी social occupational और other जो आपके areas of functioning के उन में तब हम patient को diagnose करेंगे OCD उसके लावा जनाब आगे Criteria C the obsessive compulsive symptoms are not attributable to the physiological effect of a substance for example a drug of abuse or medication or another medical condition अब वो यह भी कहता है कि जो OCD है बेसिकली यह उस वकत भी हम diagnose नहीं करेंगे जब अगर किसी और वजा से हो रहा है ड्रक्राइघ कि वज़ा से इस तरह के feelings आ रही है यह कहलें कि अब मैडिकेशन की वज़ा से इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं या किसी और बिमारी की वज़ा से अगर इस तरह की फीलिंग्स आ रही है तो फिर हम नहीं करेंगा उसको डाइगनोस उसके लिए एक रैटेविया सी जो है वो मस्टर होना चाहिए कि वो ड्रग अब्यूस की जो symptoms हो ना शो हो रही हो मैटस लेंगें की वज़ा से ना शो हो रही हो या किसी और भीध कि फीछिकल बीमारी की व творt आ से जरिनल रेडिकल कंडिशन कि वज़ा से हो symptoms तो तब तक हम उसको डाइग्नोज नहीं करेंगे यब जब तक हम यह तसली करने हैं आगे आजाते है जनावत इस्टरबस इस नॉट बैटर एक्स्टरेंड बाइटर एक्सेसिव वरी जा इन जनलाइज इस डिसॉडर अचा अब आगे शिकार था हर चीज से शिकार रहता है प्री ईकोपेश्टन विद आपेररेंस एजंद बाड़ी इस्मॉर्फिक डिसॉडर यह जो पेररेंस की वह से हो रहते हैं डिफिकल्टी डिस्टार इंडिंग और पार्टिंग विद पॉसेश्चन जिश्यंग डिसॉड़नेंग आई जाती हैं यह सारे disorders यहां पर discuss किये गहां जिस तरह इंपल्स इंपल्स कंट्रोल हो गया illness anxiety हो गया sexual urges and so on तो आपने यह तसली कर लेनी है कि यह जो anxiety है यह OCD वाली anxiety ही है OCD से related ही है यह जो thoughts है मतलब thoughts जो basic OCD में thoughts होते हैं तो यह thoughts जो है कहीं सरफ hair pulling से related तो नहीं है यह लोगों किसे मतलब चीजें अकठी करने के thoughts तो नहीं आ रहे है या कोई और thoughts तो नहीं है या अपनी figure अपनी body जो image है उन से related thoughts तो नहीं है तो इस तरह कि अगर specific thoughts होंगे तो हमां उसका disorder है जिस तरह अगर hair pulling है तो उसके लिए अगर इस तरह के thoughts आ रहे हैं कि मैं अपना यह anxiety हो रही है और आपने बाल यहां से कहच लिया है और आपने इसके नतीजे में बाल यहां से कहच लिया है तो इस नॉट OCD this is basically trichotillomania इसी तरह अगर आप body appearance से related आपको thoughts आ रहे हैं thoughts आ रहे हैं आप आपको लग रहा है कि मेरी body ठीक नहीं है वो बे डंगी सी और आप उठके जाके ऐसे compulsion आप उसको शीशे में बार बार देखते हैं तो this is not OCD this is body dysmorphic disorder तो हर disorder का एक content होता है आपने उस content पर ध्यान देना है और देखना है कि कहीं वो content तो नहीं है यह तो this is dsm-5 diagnostic and statistical manual of mental disorder criteria for the diagnosis of obsessive compulsive disorder whenever you will deal any patient whenever you will find all these symptoms I have discussed in my lecture then definitely you must have to consult dsm-5 for the diagnosis and keep in mind you must be sure that the symptoms those patient showing are showing in OCD you are thinking about that this is OCD but you must have to think about all other disorders relevant disorders and when you will sure that these symptoms are not include or the content of any other psychological disorder then you will diagnose the patient with OCD otherwise not because same symptoms exist in lot many other disorders like anxiety number of disorders have symptoms of anxiety this is it can be the associated symptom of number of disorders so keep in mind you are the clinician you are expert this is your responsibility to get detailed information regarding the pathology regarding the pathology regarding the symptomatology regarding the abnormal characteristics of a disorder and by the taking care of all these information and the facts and figures after that you will diagnose the patient with OCD thank you very much we wish you good luck Allah